सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। आज हम एक कहानी सुनेंगे जिसका नाम है मेरा बड़ा परिवार। बिन एक एक लड़का है जिसकी एक बहुत ही बड़ी फैमिली है। उसकी फैमिली में उसके दादाजी, दादी जी, बिल्ली, आंट, अंकल, उनका बेबी और उसके मम्मी पापा रहते थे। कितने ही सारे लोग हैं और बिन के पास कोई जगह ही नहीं बचती थी खेलने के लिए। एक दिन उसकी पूरी फैमिली दोपहर के समय सोती है। जो बिल्ली है उसको एक ऊन का गोला मिल जाता है और अब बिन और उसकी बिल्ली आराम से खेल सकते हैं। कितना मज़ा आता है उन्हें। क्रैश, एकदम से कुछ गिरने की आवाज़ आती है और पूरा परिवार उठ जाता है। बेबी रोना शुरू कर देता है। मम्मी, पापा और दादाजी बिन को डांटना शुरू कर देते हैं। बिन को बहुत गुस्सा आता है। मेरे पास तो कोई खेलने की जगह ही नहीं है। ये घर कितना छोटा है और मेरा परिवार इतना बड़ा। बिन बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। फिर वो धीरे धीरे से रोता है और अंत में वो सो जाता है। जब बिन वापस से उठता है तो उसे घर बहुत अजीब सा लगता है। क्यों? क्योंकि ना वहाँ पर बेबी है, ना उसकी मम्मी है, ना उसकी दादी है। उसके दादाजी भी नहीं हैं, पापा भी नहीं हैं और अंकल आंटी भी नहीं हैं। बिन घर में पूरी तरह अकेला था। कितनी खुशी की बात है। और एकदम से बहुत अंधेरा हो जाता है। अरे, ये क्या हुआ? आसमान में बिजली कड़कने लगती है और ज़ोर से बिजली कड़कने की आवाज़ें आती हैं। बिन सोचता है कि सब लोग कहाँ चले गए। फिर उसको बारिश होने की आवाज़ें आती है और फिर उसको अपनी मम्मी की, दादी और दादाजी की और बेबी की आवाज़ भी आने लगती है। बारिश तो तब भी हो रही थी। पापा भी घर आ गए, अंकल और आंट भी घर आ गए, लेकिन सब भीगे हुए हैं। अब बिन बहुत ही सुरक्षित फील करता है। उसे बहुत अच्छा लगता है कि सब लोग वापस घर आ गए। उनके बिना तो वो बहुत डर गया था। तब उसे लगता है कभी-कभी अच्छी बात है कि एक बड़ा परिवार हो और वो हमेशा ही बाहर जाकर खेल सकता है। कहानी ख़त्म।